कॉंग्रेस के पुर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने यूपी की अमेटी सीट से बिज़ेपी के नेता और केंद्रे मंतरी स्मृती इरानी के खिलाफ चुनाव लड़ने को लेकर रुख साफ किया है उन्होंने बद्वार को कहा कि आला कमान जो पैसला करेंगे वो मानेंगे कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी ने पिछले लोग सबाद चुनाव केरल की वाइनाड और यूपी की अमेटी सीट से लड़ा था लेकिन उन्हें इस मृति इरानी ने चुनाव में हरा दिए राहुल गांधी सिर्फ वाइनाड से सीट दर्च की थी इस बारे कॉंग्रेस ने वाइनाड से राहुल गांधी को चुनावी मैदान में उता रा है लेकिन अभी तक अमेटी को लेकर सस्पेंस बरकरार है राहुल जी स्वागत है आपका दोनों नेताओं जबकि आज परचार का पहला चरण समाप्त होने वाला है आपने मेरे मित्रों को थोड़ा सा कसरत करा दी वो दिल्ली से यहाँ हैं आपने गाजियाबाद में क्यों PC की यूपी दिल्ली छोड़के गाजियाबाद में PC हो रही हैं दूसरा सवाल यह है राहुल जी से कि लोग तो गुजराच छोड़कर PM बनने के लिए बनारा साते हैं आप बाइनाइट चले गए तो क्या अमेठी या राइबरेली से आपना रही है यह बीजेपी वाला क्वेस्टिन है पसरकार का सवाल पहले ही ओपनिंग ओपनिंग अब देगा मैं वो करूंगा सीजी मीटिंग हमारे हमारी पार्टी में सीजी मीटिंग में यह दिसीजिजन लिये जाते हैं बट पहला बीजेपी का क्वेस्टिन गुड पर यह उपन एंड़ प्रेस कॉन्फरेंस है प्र इसमें एक और बात मुझे पहले ही जो तीन बीजे पहला सवाल महिकार सिज्टी हिंदुस्तान हिंदी डेली को माइक दीजी को राहुल जी स्वागत है आपका दोनों नेताओं जबकि आज परचार का पहला चरण समाप्त होने वाला है आपने मेरे मित्रों को थोड़ा सा कस्वत करा दी वो दिल्ली से यहां हैं आपने गाजियाबाद में क्यों PC की यूपी दिल्ली छोड़के गाजियाबाद में PC हो रही है दूसरा सवाल यह है राहुल जी से कि लोग तो गुजरात छोड़कर PM बनने के लिए बनारा साते हैं आप बाइनाइट चले गए तो क्या अमेठी या राह बरेली यह बीजेपी वाला क्वेस्चन है पसरकार का सवाल पहले ही ओपनिंग ओपनिंग बॉल ओपनिंग में ओडर मिलेगा मैं वो करूंगा CEC मीटिंग हमारे हमारी पार्टी में CEC मीटिंग में यह डिसिजन लिये जाते हैं बट पहला बीजेपी का क्वेस्चन गुड क्वेस्चन थैंक यू